आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में पूछा जा रहा है write the function of A cry one A C gene और बी आर एन ए इंटरफेरेंस ठीक है? तो यहाँ पर हमें बेसिकली बायोटेक्नोलॉजिकल मेथड्स की बात करनी है। पहला जो है हमारा क्राई वन ए सी वो किससे रिलेट करता है? वो रिलेट करता है हमारे बीटी कॉटन से, ठीक है? बीटी यहाँ पर क्या होता है? बीटी होता है यहाँ पर बैसिलस थुरिंजिएंसिस ठीक है? ये क्यों है यहाँ पर बीटी के आगे? मतलब बेसिकली कॉटन के सामने हमने बीटी क्यों लगाया? तो बेसिकली हमने क्या करा है बीटी जो है हमारा बैसिलस थुरिंजिएंसिस इस बैक्टीरिया से हमने एक जीन निकाला है जिसका नाम है क्राई जीन ठीक है? क्राई जीन जो है ये क्या बनाता है? ये बनाता है एक क्रिस्टल प्रोटीन ठीक है? क्रिस्टल प्रोटीन बनाता है जो कि इनएक्टिवेटेड प्रोटीन है। ये असल में एक टॉक्सिक सब्सटेंस है। अगर मैं बात करूँ ये कहाँ पर सॉल्यूबलाइज होगा, ठीक है? सॉल्यूबलाइज होकर ये एक्टिव हो जाएगा तो ये सॉल्यूबलाइज करता है किसमें? एल्कलाइन पीएच में, ठीक है? हमारे बैक्टीरिया का तो एल्कलाइन पीएच नहीं होता साइटोप्लाज्म में, इसलिए वहाँ पर ये एक्ट नहीं करता है, ठीक है? ये क्या है अभी? इनएक्टिवेट है। पर जैसे हमें पता है, हमने क्या करा, इस जीन को डाल दिया है किसमें? हमारी कॉटन के जितने भी सेल्स हैं। तो अब क्या होगा? जब भी कोई इंसेक्ट इसे खाएगा तो यहाँ पर क्या है, ये तो हमारा यहाँ पर क्या हो रहा है, क्राइजीन हमारा क्या है, एक्सप्रेस हो रहा है, तो ये क्रिस्टल प्रोटीन तो बन रहा है। अब जैसे ही एक इंसेक्ट ने खाया तो इंसेक्ट का जो गट होता है, इंसेक्ट का जो पेट है यहाँ पर, वो कैसा होता है, एल्कलाइन पीएच वाला, तो ये क्या होगा, सॉल्युबलाइज हो जाएगा और इससे क्या होंगे, उसके अंदर बॉडी में पोर्स बन जाएँगे और ये पोर्स की वजह से उस इंसेक्ट की क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे करके हमने जो इसके इंसेक्ट पेस्ट हैं हमारे कॉटन के, उससे हमने यहाँ पे मार दिया, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर आपको बताऊँ कि क्राइवन, ये जो जीन है क्राइजीन, इसके कई सारे वेरिएंट्स हैं, यानी कि अलग-अलग जो इंसेक्ट्स हैं उसके लिए ये अलग-अलग जीन यहाँ पर देखा गया है। तो जो क्राई वन ए सी है plus cry one cry two A B, ठीक है, क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी, ये दोनों किस ऑर्गेनिज्म को टारगेट करते हैं? ये टारगेट करते हैं हमारे कॉटन बॉल वॉर्म को, ठीक है। कॉटन बॉल वॉर्म जो होता है उसको ये टारगेट करता है, यानी कि इन दोनों में से कोई भी जीन अगर हमने अपने कॉटन के जीनोम के साथ मिला दिया है तो वो क्या होगा, हमारे ये क्रिस्टल प्रोटीन बनाएगा जो कि कॉटन बॉल वॉर्म को मार देगा, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर एक और होता है हमारा क्राई टू ए सी, ठीक है। क्राई टू ए सी जो होता है ये हमारा क्या करता है, ये हमारे स्टेम बोरर को मारता है, ठीक है। स्टेम बोरर को ये मारता है, ये भी हमारा क्या है, एक इंसेक्ट है। तो अगर मैं आपको यहाँ पे समझाऊं कि आप इसे याद कैसे रख सकते हैं, कॉटन बॉल वॉर्म को यहाँ पर क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी जान मारता है। तो यहाँ पर अगर मैं आपको बताऊँ तो ये देखिए क्राई जीन तो यहाँ पे सेम है, ठीक है, ए बी सेम है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो फर्स्ट यहाँ पर क्या है, सी है, ठीक है, ये डिफरेंस आ रहा है इन दोनों में। तो देखिए फर्स्ट जो लेटर होगा वो सी है, यानी कि कॉटन, ठीक है? और सेकंड जो लेटर है वो है बी, ठीक है? यानी कि सेकंड वर्ड का जो लेटर होगा वो बी होगा, तो ये है बॉलवॉर्म। तो आप ऐसे याद रख सकते हैं कि कॉटन बॉलवॉर्म को मारने वाला क्राई वन ए सी है और क्राई टू ए बी है। क्राई टू ए सी तो आपको वैसे ही याद हो जाएगा क्योंकि एक्सेप्शन हो जाता है इससे। अब यहाँ पर आपकी बात कर लेते हैं ऑप्शन, ये जो हमारा क्वेश्चन बी है ये कह रहा है कि आरएनए इंटरफेरेंस क्या है, तो यहाँ पर बात कर लेते हैं आरएनए इंटरफेरेंस की। देखिए RNAi या फिर इसे हम और क्या बोलते हैं, इसे हम जीन साइलेंसिंग भी बोलते हैं, ठीक है। बेसिकली इसमें क्या करते हैं हम लोग, तो यहाँ पर क्या होगा RNAi में बेसिकली हम लोग यहाँ पर टारगेट कर रहे हैं अपने एक नीमाटोड को, ठीक है। एक एग्जाम्पल से आपको समझाया जाए तो एक नीमाटोड है जिसका नाम क्या है, इसका नाम है मिलोइडिगाइनी इनकॉग्निटा, ठीक है, मिलोइडिगाइनी इनकॉग्निटा, ठीक है। इसने यहाँ पर हमारे जो टोबैको प्लांट है उसकी रूट्स पर इन्फेस्टेशन कर रखा था, ठीक है, यानी कि ये रूट्स पर इन्फेस्ट करता था और इससे क्या होती थी, जो यील्ड आती थी टोबैको की वो काफ़ी ज़्यादा कम हो गई। तो हमने क्या करा, इसको यहाँ पर टैकल करने के लिए एक नॉवल मैकेनिज्म ढूंढा जिसे हम बोलते हैं RNAi या आरएनए इंटरफेरेंस। तो यहाँ पर हमने बेसिकली क्या करा, देखिए हमने यहाँ पर एक जीन डाला है, ठीक है, एक ऐसा जीन डाला है जिसकी वजह से क्या बनता है, हमारे सेंस और एंटी सेंस दो हमारे एमआरएनए बने, ठीक है, दो आरएनए बने बेसिकली, ठीक है। आरएनए अगर ये ऐसे बनते हैं तो क्या होगा, ये हमारे एक दूसरे के साथ कॉम्प्लीमेंट्री शो करेंगे, ठीक है। बेसिकली सेंस और एंटी सेंस क्या होंगे, ये एक दूसरे से कॉम्प्लीमेंट होंगे और इनसे क्या होगा, हमारा एक बन जाएगा डबल स्टैंडर्ड आरएनए, ठीक है। अब ये क्या होता है, ये जो जीन हमने डाला है किसके अंदर, हमारे टोबैको के अंदर, किसकी सहायता से, इसको हमने डाला है हमने यहाँ पर एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर की सहायता से, ठीक है। एग्रोबैक्टीरियम वेक्टर की सहायता से हमने इसे डाला है, टीआई प्लाज्मिड की सहायता से इस जीन को हमने टोबैको रूट के सेल्स में यहाँ पर या फिर टोबैको के पूरे प्लांट में ही डाल दिया है, तो वो इसके अब यहाँ पर एक्सप्रेस होएगा। अब क्या होगा, ये जो मिलोइडिगाइनी इनकॉग्निटा है ये जब टोबैको रूट के सेल्स को खाएगा तो इसके अंदर भी ये जीन चला जाएगा। बेसिकली यहाँ पर जो डबल स्टैंडर्ड आरएनए है ये बना हुआ होगा, ठीक है। जैसे ही इसके अंदर जाएगा तो जब हमारा ये मिलोइडिगाइनी इनकॉग्निटा कोई एमआरएनए बनाएगा, एक स्पेसिफिक एमआरएनए को ये टारगेट करेगा इस नीमाटोड के, तो इसको ऊपर यहाँ पर क्या आ जाएगा, इसके ऊपर आ जाएगा हमारा ये डबल स्टैंडर्ड आरएनए। तो इससे क्या होगा, इससे यहाँ पर ये एमआरएनए जो है ये ट्रांसलेट नहीं कर पाएगा, और ट्रांसलेट नहीं कर पाएगा तो प्रोटीन्स नहीं बनाएगा जो कि इसके लिए वाइटल है, और इसकी वजह से ये इस ट्रांसजेनिक एनवायरनमेंट में जो कि हमारे इस टोबैको रूट में इस जीन की वजह से है उसमें सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो ऐसे करके हमने प्रिवेंट करवा दिया इसका इन्फेक्शन, ठीक है।
सम अप करने के लिए आपको बताया जाए तो यहाँ पर हम बेसिकली एक ऐसा जीन डाल देते हैं टोबैको प्लांट में जो कि हमारा क्या है असल में एक होस्ट है, ठीक है। होस्ट किसके लिए? हमारे इस निमाटोड के लिए। इसके अंदर हमने ये जीन डाल दिया जो कि एंटी सेंस और सेंस दो प्रकार के आरएनए बनाता है, जिसमें कि कॉम्प्लीमेंटैरिटी होती है। इससे बन जाएगा एक डबल स्टैंडर्ड आरएनए और इसकी वजह से यहाँ पे साइलेंस क्या हो जाएगा, हमारा एक एमआरएनए जो कि क्या है, नीमाटोड स्पेसिफिक है, यानी कि नीमाटोड जो बना रहा है उस पर्टिकुलर आरएनए को यहाँ पर ये क्या कर देगा, इंटरफेरेंस कर देगा उसमें या फिर साइलेंस कर देगा। इससे क्या होगा, ये ट्रांसलेट कभी नहीं कर पाएगा और इसकी वजह से मेलोइडोगाइना इनकॉग्निटा यहाँ पे सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो ऐसे करके हमने RNAi से अपने टोबैको को बचा लिया। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।